Welcome sixth class students. Now today we will do angle number 25, page number 35. Okay, page number 35 के ऊपर आप देख सकते हो एंगल नंबर 25 है आपका। तो इसमें बोला गया है कि ए बी रेखा पर, यह ए बी रेखा, इसमें बिंदु ए पर, यह है बिंदु ए, ठीक है, इस पर प्रकार द्वारा 37 एंड हाफ डिग्री का कोण बनाओ, ठीक है। तो आपने कंपास की हेल्प से जो है वो ए पॉइंट के ऊपर, ये है A point, 37 and half degree का एंगल बनाना है। Okay, so let us start. First of all you have to draw A B line. According to you it can be 4, 5, 6 centimetre, 7 centimetre according to you. आप अपनी मर्जी से कितनी भी ले सकते हो, ठीक है। तो इसको हमने नाम दे दिया है ए एंड बी। तो बोला गया है क्वेश्चन में कि ए पॉइंट के ऊपर आपने कंपास की हेल्प से 37 एंड हाफ डिग्री का एंगल बनाना है। तो आपने कंपास ओपन करनी है पहले अपनी मर्जी से, ठीक है, अपनी मर्जी से कंपास ओपन कर लो। And first of all you have to make the angle of 90 degree on the point of A. तो अपनी मर्जी से कंपास ओपन करके आपने थोड़ी सी कंपास खोलनी है, ज़्यादा मत खोलना, ठीक है। और ए के ऊपर रख के आपने ऐसे एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है, ठीक है। तो ये इसको नाम दे देते हैं हम पॉइंट पी, ये आ जाएगा आपका पॉइंट पी, इसको नाम देते हैं, ठीक है। तो पॉइंट पी के ऊपर आपने कंपास रखनी है और ऐसे diameter should be same, compass का डायमीटर उतना ही होना चाहिए, ठीक है। अब देखो ये आपका फर्स्ट कट आ गया, ये आ गया 60 डिग्री और ये आ गया 120। 60 का डबल हमने किया तो ये आ गया आपका 120। ये देखो, तो यहाँ पे रखेंगे कंपास और ये दूसरी आर्क लगाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा बन गया है 90 डिग्री का एंगल। और हम एंगल कौन सा बना रहे हैं, 37 एंड हाफ डिग्री। ओके, तो ये हमारा एंगल बना है पहले थर्टी नाइन्टी डिग्री का, और ये भी डॉटेड ही आएगा आपका। ओके, तो आपने ये देखो एंगल बनाने के लिए 37 डिग्री का angle, 37 and half degree का एंगल बनाने के लिए आपको पहले कौन सा एंगल चाहिए, पहले आपको एक तो 90 डिग्री का एंगल बना है आपका, ठीक है, और दूसरा आपका बना है 70, बनेगा 75 डिग्री का। ओके, तो आपने क्या करना है, जो 75 डिग्री का होगा और एक आ गया ज़ीरो डिग्री, ज़ीरो डिग्री आता है आपका पी पॉइंट, ये ये ज़ीरो ही है, यहाँ से ऊपर की तरफ को एंगल बनने स्टार्ट होते हैं ना, और ये आ जाता है 90 डिग्री का एंगल। तो बीच में वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे करके वन वन एंगल आगे बढ़ता है, ठीक है, जिसको आप न्यून कोण भी बोलते हो इन सभी को। तो ये देखो, एक आपको चाहिए 75 डिग्री और एक चाहिए आपको ज़ीरो डिग्री। तो आप ज़ीरो और सेवेंटी फाइव का जब आप बाइसेक्ट करोगे या हाफ करोगे तो आपके पास ऑटोमेटिकली कितना आ जाएगा, thirty seven and half degree. तो ये कैसे करेंगे देखते हैं अब, ठीक है। तो ये देखो, कंपास आपने उतनी ही ओपन करके रखनी है जितनी आपने पहले ओपन करके रखी थी। ओके, ये देखो, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे रखनी है पहले कंपास, ये है सिक्सटी डिग्री का एंगल, ठीक है, और इस आर्क को हम ऐसे आगे को बढ़ा लेंगे। ओके, और दूसरी आर्क है हमारी ये वाली, ठीक है, तो यहाँ पे रख के हम दूसरी आर्क लगाएंगे। तो ये हो गया सिक्सटी और नाइन्टी का हाफ। सिक्सटी और नाइन्टी का जब हाफ करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एंगल। यहाँ पे आप टॉप पे लिख भी सकते हो, नाइन्टी डिग्री का एंगल बन गया ये, सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल ये बन रहा है, ठीक है। इसको भी आपने डॉटेड ही बनाना है। ओके, मेरे को पत, आपने सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल पहले बनाना सीख लिया है तो मुझे नहीं लगता है कि अब आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल बनाने के लिए। तो ये आ गया आपका सेवेंटी फाइव डिग्री। आप चाहो तो इन पॉइंट्स को नाम भी दे सकते हो, जैसे मैं इसको नाम दे देती हूँ एफ, इस पॉइंट को नाम दे देती हूँ ई, इसको नाम दे देती हूँ एन, और ये आ गया आपका एच पॉइंट। ओके, तो ये आ गया हमारे पास सेवेंटी फाइव डिग्री। तो ये है सेवेंटी फाइव डिग्री, जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया आपको कि आपको सेवेंटी फाइव डिग्री चाहिए, और एक ये है ज़ीरो डिग्री ये। तो इन दोनों का अब हमने हमने हाफ निकालना है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, ये जो पॉइंट आया है ना सेवेंटी फाइव डिग्री वाला, इसको आप नाम दे दो, इसको नाम दे दो ओ, ठीक है, ओ नाम हमने इसको दे दिया है। ओके, तो आपने क्या करना है, कंपास उतनी ही ओपन करके रखनी है जितनी पहले ओपन की थी। पी पॉइंट के ऊपर रखो कंपास और ऐसे आर्क लगाओ, ठीक है, ये सिक्सटी डिग्री वाली ही आर्क है। और सेकंड कंपास आपने रखनी है ओ पॉइंट के ऊपर। ये देखो, कंफ्यूज मत होना, तभी मैंने इस पॉइंट को नाम दिया है ओ पॉइंट। ओ पॉइंट के ऊपर कंपास रख के ऐसे आप आर्क लगाओ, ठीक है, जहाँ पे ये दोनों आर्क्स जो है वो आपस में कट हो रही हैं। So this is the angle of thirty seven and half degree. तो इसको आपने मिला लेना है, ठीक है, एक ही साथ, और ये आपकी आएगी answer line. And as you know answer line should be dark.
Okay, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो 37 एंड हाफ डिग्री, यहाँ पे बीच में भी लिख सकते हो 37 एंड हाफ डिग्री। ओके, इसको नाम दे देना A B and C line. Okay, as you can see ऐसे ही नीट एंड क्लीन आपका एंगल बनना चाहिए। Okay, okay, thank you students.